तो आपको क्या लगता है कि जिस तरह से आप अपने माई फर्श ब्लोग को अपलोड कर देते हो टाइटल टैग लगा करके और सोचते हो कि मेरी जो वीडियो वारल चली जाएगी और अपने वाइटी स्टूडियो को बार बार आप स्क्रॉल करके देखते रहते हो कि अब कित आपको करकेहाँ पर दिखा दे रहा हूं ये देखिए उनकि बर उपेर्श फर्श किया और यहां पर देखिए बना ब्लॉग इसके बाद प्रदी और ऐसी थी वीडियो trustees की आपकी игрि लेकिए या पर मैं ठीक करने केich करता हूं क्लिक करने के बाद यहां पर एफेम आपशन और इसमें आपको, यहाँ पर मैंने लास्ट आवर सेलेक्ट कर दिया, और लास्ट आवर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए, बहुत था एप सारी ऐसी वीडियो आ गयि है, जो एक घंटे के अंदर में अपलोट की गई हैं और उन सब वीडियो पर देखिए किसी वीडियो पर 19 व्यूज रहा गए तो कुछ ना कुछ इन लोगों ने गलती किया है जिसकी वज़े से इनकी वीडियो वाइरल नहीं गई है और वही गलती सेम आप भी अपनी वीडियो पर करते हो और इसके बाद अ फीडियो है ने चै裡面 वाइरल हो जाएगी तो जब गलती करते हो तो कहां से वाइरल हो जाएगी आप मेरी एक ये वीडियो देख लीज does नहीं है यानि यवीडियो एक दम से बकवास से और अभी इसी वीडियो को में आपको एडिट करके दिखाउंगा ना और इसी वीडिय जिनकी वीडियो वायरल हो रहा है उसी तरह से आप भी अपने वीडियो को अपलोड कर दोगे और इंतजार को रहेगे कि आपकी वीडियो वायरल हो जाए तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपकी जो वीडियो है वो वायरल बिल्कुल भी नहीं होगी क्योंकि आप इसी तरह से गलती करो जो यो ये लोग गलती कर रहे हैं देखिए 34 मिनट पहले एक घंटे पहले डेर घंटे पहले ये सारे वीडियो अप्लोड की गई है और इन सब वीडियो पर सिर्फ 40-50 व्यूज आकर के रुग गए 100 व्यूज भी क्रॉस नहीं हुआ तो अगर आप भी अपने वीड कई हुआंटे के अंदर में दुस्टो 100% में गारंटी दे कि रहा हूं और जहेगा एक दौग 100% गारंटी दे कारओ माइ फर्ट ब्लोग को ऐसे सूट नहीं करना है starty में आपको अपना front face नहीं दिखाना है कि हाय दुस्तों मेरा नाम ये है ये सब कुछ आपको इस तरह से बिल्खुल नहीं बूला है आपको इस starting में कैसे suit करना है वो मैं आपको बताता हूँ तो दोस्तों देखी अभी आपको मेरे mobile का screen यहाँ पर दिख रहा है और यहाँ पर मेरे mobile में आपको दो camera दिख रहा है मैंने यहाँ पर install करके रखा हुआ है एक मेरे mobile का camera है इसकी quality भी आप देख सकते हो और इसके बाद यहाँ पर मेरा एक मैंने open camera डाउनलोड किया हुआ है इसकी quality को भी आप यहाँ पर देख सकते हो तो अगर आपके mobile के camera की quality अच्छी हो तो आप अपने mobile के camera से video बनाओ और अगर आपके mobile के camera की quality अच्छी नहीं है तो आप एक काम करो आप open camera डाउनलोड कर लीजिए प्लेशोर से आपको यह मिल जाएगा और इसकी quality आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी जबर्दस्ट quality इसको आपको मिलती है ठीक है और आगर आपके mobile के camera की quality अच्छी है तो आपके सामने देखिए camera में कुछ आपको settings मिल जाएगा इस settings में आपको कुछ छिड़ खानी करना है ठीक है तो यहाँ पर देखिए आपको 1080 पे 30 fps पे video record होता है और 60 fps पे video record होता है आप यहाँ पर देखिए क्वाल्टी काफी जदा आपको फरक यहाँ पर दिख रहा होगा और अगर आपके mobile में 4K video shoot होता है तो दोस्तों आप मैं बोलूँगा कि 4K video ही आपको यहाँ पर shoot करना है तो कैसे shoot करना है देखिए आपको अपने mobile का camera चालू करने के बाद आपको जहां पर हरियाली रहे यह देखिए जिसे मेरे balcony में हरियाली दिख रही है आपको हर जगा हरियाली दिख रही है हरियाली इस तरह से shoot करना है तो दीरे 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 इस तरह से आपको इस तरह से सारे पेड़ पौदों को इस तरह से सूट करके अब इसके बाद आपको क्या करना है कि कुछ आपको सीन इस तरह से दिखाना है यह देखिए कुछ इस तरह से सीन दिखाना है इस तरह से जूम करके कुछ इस तरह से आपको जूम करके हरियाली का scene दिखा रहा है जिससे की काफी अच्छा लगे अब इतना सिर्फ 20 सेकंड तक आपको ये सिर्फ दिखा रहा है ठीक है तो दोस्थो जब उतना 20 सेकंड वाला पार्ट आप चूट कर लोगे चूट कर लेने के बाद आपको फिर क्या करना है 20 से 40 सेकंड तक आपको अपने वीडियो में एक ऐसा पार्ट बनाना है, यहाँ पर मैं आपको जिस तरह से बता रहा हूँ, कि आपको अपने नाम को बताना है, आप करते क्या हो, आप कि इतने पढ़े लिखे हो, ठीके, आपको गाउं कहां पे है, और इसके बाद में आपको ये बोलना है, कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, तो भाई, प्लीज मेरे चनल को सपोर्ट करो, मेरे चनल को सब्सक्राइब करो, मेरा चनल नया है, और यह मेरा फर्स्ट ब्लोग है, और आगे आपको मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो देते रहूंगा, ठीके, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनलों का सब्सक्राइब करके कॉमेंट करना लाइक करना बस इतना बोलना है चालिस सेकेंड में 20 सेकेंड का पहला पाट तो आपकी वीडियो जो है एक मिनट के अंदर में हो जाएगी और इसके बाद आपको एडिट कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ तो शूट करने के बाद आपको आपको नेक्स्ट काम क्या करना है आपको काइन मास्टर में आने के बाद आपको आपको यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट लेना है ठीक है न्यू प्रोजेक्ट लेने के बाद यहाँ पर आपको इस वीडियो में एकदम से कुछ खास मता नहीं या रहा है यानि कि इसका color correction अच्छा नहीं है इसमें music नहीं है तो आपको color correction कैसे करना और इसमें आपको transaction डालना है कैसे डालोगे वह सब कुछ यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूं तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को select करन देना है नहीं तो आपकी वीडियो जीस हिसाब से उस पर आपको यहाँ पर select करके चूज करके देख ले रहा है तो C01 पर देख लेते हैं और C02 पर तो C02 पर मुझे अच्छा लग रहा है और यहाँ पर इसको 100% इने देना ठीक है अगर आपको लग रहा है कि 100% से अच्छा तीन चीज करना है यह contrast, saturation और vibrance यह तीनों चीज आपको करना है इसी तीनों चीज में आपको अपने वीडियो को edit करना है तिया पर सबसे बहले आपको क्या करना है अब देखिए आपकी वीडियो जो है 100% पूरे तरीके से difference हो गई पहले वीडियो देखिए और आप वीडियो देखिए जमीन आसमान का आपको अंतर यहाँ पर दिख रहे है अब इसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है अपनी वीडियो में जहाँ जहाँ आपको लगे कि हाँ यहाँ पर कट करना चाहिए ठीक है तो इस तरह से मैंने किया और इसमें मैंने इस तरह से कट लगा दिया कट लगाने के बाद में अब यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए आपके समने बहुत सारा option आ जाएगा और इसके बाद यहाँ पर एक option मिलेगा सबसे पहले इसमें आपको यह वाला option select कर देना है सेलेट करने के बाद यहां पर आपको जो नंबर दिख रहा है इसमें आपको क्या करना है वन परसेंट कर देना है इसके बाद में यहां पर फिर इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है इसके बाद यहां पर आपको देखी स्पीडी वार्प दिख रहा है इसमें आपको यह वाला ओप्सन सेलेट करके आपको 0.05 पे कर देना है फिर इसके बाद तीसरे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है इसके बाद ग्लिच जूम पे क्लिक करने के बाद आपको यहां पर यह जो ओप्सन दिख रहा है यह वाला ओप्सन इसको क्लिक करके यह फर्स्ट वाले 0.5 पे कि कैसा लग रहा है ठीक, अब इसके बाद है आप यह आप को 3rd step क्या करना है, कि माय फर्स्ट ब्लोग का music लगाना है, तो मैं ने आप music download करके रखा हुआ है, आप भी download कर शकते हो, आप को simple से क्या करना है, आप YouTube पे आई है, YouTube पे आने के बाद में आपको यह वाली music आपको मिल लाएगी, आप search करके आप ये music download कर लीजे, ठीक है तो मैंने ये music download किया हुआ है और आप भी इस music को आप download कर लीजे, ये देखिए, यहाँ पर music आपको मैं दिखा दे रहा हूँ रित्वीज, जीत official करके आप download कर लोगे ये music जो है, ये music जो है लग रहा है, तो दोस्तों इसके बाद मैंने आपको जो बताया था कि बाकी का face cam वाला जो वीडियो है, वो भी आपको आपके वीडियो के end वाले पार्ट में add करके उसको भी अच्छे तरीके से edit कर लेना है, ठीक है आप यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि कैसे आपको वीडियो शूट करना है, कैसे आपको edit करना है उम्मीद है कि आपको अच्छे तरीके से ये वीडियो समझ में आ गई होगी दोस्तों दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो कि मैंने आपको बहुत ये अच्छी चीज बताईए तो वीडियो पर लाइक करके कॉमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना